Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए, जानेंगे नेक्स्ट सेवन डेज कैसे रहेंगे आपकी लाइफ में। इन आने वाले सात दिनों में आपकी लव लाइफ, आपका वर्क, आपकी हेल्थ वगैरह कैसे रहेगी, तो इसमें आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों लाइफ के बारे में पता करेंगे और डिवाइन क्या guidance देंगे आपको आने वाले सात दिनों के लिए, ये भी जानेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देख लेते हैं क्या आता है आप लोगों के लिए। ये general reading है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और रीडिंग timeless है तो जब भी आप यहाँ तक पहुँचें ठीक नेक्स्ट सेवन डेज का ही प्रेडिक्शन होगा ये। अब स्टार्ट करते हैं। एक कार्ड आ गया हमारे पास, the wheel of fortune. Okay, three of wands, two of cups, queen of wands. चलो ये कार्ड टेम्परेंस, टेम्परेंस का कार्ड है guys. And we have eight of cups, eight of cups and the temperance card. We have knight of wands, wait a second, knight of wands and we have four of wands. दो कार्ड और लेके देखते हैं और देखते हैं अभी और क्या आ रहा है आपके लिए। ओ wow, we have sun card, ten of cups, ace of swords. Guys, ये जो आने वाले सात दिन है ना, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और, और इन सात दिनों में ना आपके साथ आपका गुड लक दिख रहा है और सिचुएशन बहुत हद तक आपके फेवर में आ जाएगी इन आने वाले सात दिनों में। आप कोई न्यू बिगिनिंग अट्रैक्ट कर रहे हो और आने के चांसेस बहुत हाई है आपकी लाइफ में न्यू बिगिनिंग। इस टाइम राइट now अगर मैं आपकी एनर्जी बताऊं तो अभी आप थोड़ा सा परेशान हो, ओवर थिंकिंग की वजह से भी हो सकता है, थोड़ा सा आपको बहुत ज़्यादा हैवीनेस फील हो रही है अपने माइंड में क्योंकि आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हो। सोचने की इतनी ज़रूरत नहीं है because queen of wands की एनर्जी में मुझे आप दिख रहे हो आने वाले सात दिनों में। इट मीन्स यू, आपके पास कॉन्फिडेंस है, you are confidence in you, you are confident enough to achieve your goal. ठीक है, तो आप अपना गोल अचीव कर सकते हैं। द व्हील ऑफ फॉर्चून के साथ सन कार्ड आ गया है, इससे ज़्यादा अच्छा और कुछ नहीं हो सकता। अगर आपका इन दिनों एग्जाम है ना तो बहुत अच्छा जाएगा।
अब आपको क्या ही करना है, आपको ऐसे शब्द चुनने हैं अपने लिए जो आपके फेवर में हो। कुछ भी ऐसे नहीं सो, सोचना है आपको कि अम, अगर ये चीज़ ऐसे सफल नहीं हुई तो फिर मैं कुछ ऐसा वाला प्लान बनाऊंगा या बनाऊंगी, नहीं, इस तरीके से मत सोचो, ठीक है। आपको क्या, क्या ही करना है, आपको ऐसे शब्द चुनने हैं अपने लिए जो आपके मैनिफेस्टेशन को में ना सब, सप्लीमेंट की तरह काम करें। मतलब कि पॉजिटिव एफर्मेशंस रोज बोलिए, रोज प्रार्थना कीजिए, क्योंकि आपका गुड लक भी आपके साथ है और आपकी लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस आने वाले हैं। टू बी ऑनेस्ट, आप, आप जो भी काम कर रहे हो इस टाइम उसमें आपको विक्ट्री मिलने के बहुत हाई चांसेस हैं आने वाले सात दिनों में। फिर चाहे आपका कोई एग्जाम है या आपका कोई इंटरव्यू है या कोई आप बहुत इंपॉर्टेंट डील करने वाले हैं, आपको सक्सेस मिलने के चांसेस हाई हैं। इसी के साथ मुझे लगता है आपकी लव लाइफ भी इम्प्रूव हो जानी है इन, आ, इन सात दिनों के बाद होगी, ठीक है। क्योंकि अगर इन सात दिनों में आपके पास कोई विक्ट्री आती है, पॉजिटिविटी आती है, तो उसी के बाद ठीक आपकी लव लाइफ ठीक होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर अभी थोड़ा टेम्परेंस यानी कि हीलिंग की ज़रूरत है। यस गाइस, स्पीड में चेंजेस आ रहे हैं आपकी लाइफ में। अब अब नेगेटिव मत सोचो, बिल्कुल भी नहीं, पॉजिटिविटी के साथ काम करो, सारे काम बन जाएंगे आपके, ठीक है। टेन हैप्पीनेस का कार्ड है ये, यही आ रही है आपके पास, हैप्पीनेस आ रही है, अबंडेंस आ रहा है आपके पास, ओके। और देखो आपका रिश्ता भी अच्छा हो रहा है आने वाले टाइम में। और कुछ के लिए न्यू लव आ सकता है जो यहाँ पे सिंगल हैं, ठीक है। न्यू लव आने के चांसेस हैं, हो सकता है जो नया लव आपके पास आ रहा है वो उनका वाटर उनका वाटर एलिमेंट हो सकता है। यहाँ पे ना Scorpio, Taurus, Leo, Aquarius and Sagittarius, ये साइन मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं। स्पेशली लियो एंड सैजिटेरियस तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर, लेकिन ये मैं सभी साइन के लिए रीडिंग कर रही हूँ। तो गाइज आप जो भी इस वीडियो को इस टाइम देख रहे हैं, आपके साथ आपका गुड लक स्टार्ट हो चुका है और ये आने वाले सात दिन आपके लिए बहुत फ्रूटफुल साबित होने वाले हैं, ओके। मैं आज इस डेट पर ये रीडिंग कर रही हूँ, लेकिन आप जिस भी दिन इस रीडिंग तक पहुँच रहे हैं उसके ठीक नेक्स्ट सेवन डेज़ का ये प्रेडिक्शन होगा। जिस भी वक्त आप फ्यूचर में इस रीडिंग पर पहुँचेंगे, अगर अभी पहुँचे तो अभी से आज से ठीक नेक्स्ट सेवन डेज़, ओके। तो गाइज कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपके लाइफ में अब एक तरीके से कह सकते हैं गुड लक आ चुका है, इन सात दिनों में आ जाएगा और आपको बहुत इंपॉर्टेंट जो भी एम है वो मुझे पूरा होते हुए दिख रहा है, बिकॉज व्हील ऑफ फॉर्चून के साथ सन कार्ड आ जाना ये तो ब्लेसिंग्स है, बहुत बड़ी ब्लेसिंग है आपके लिए। देखा ब्लॉसमिंग अबंडेंस का कार्ड ही आया है, शफल करते हैं लेकिन पहले देखो आने वाले टाइम में थोड़ा सा ना आप, आपके पास मैं ओवर थिंकिंग ही देख रही हूँ। आप, आप इस ओवर थिंकिंग को ख़त्म करो अपनी लाइफ से, ठीक है, क्योंकि यही एक प्रॉब्लम दिख रही है, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई हेल्थ इश्यूज नहीं है, कोई स्ट्रेस नहीं है आपको, बस ओवर थिंकिंग, मतलब आपको ना डाउट रख रहे हो आप अपने में, आप अपने मन में कि ऐसा नहीं हुआ तो ऐसे, वैसे नहीं हुआ तो कुछ इस तरह से, ऐसे मत सोचो बिल्कुल भी, बाकी तो सब कुछ ठीक है, एक्शन ले, लेते रहना है आपको नेक्स्ट सेवन डेज में और आपको फ्रूटफुल रिजल्ट मिलने के चांसेस हैं। या स्ट्रेंथ बढ़ रही है आपकी, ठीक है, तो ये चीज़ भी ख़त्म हो जाएगी फिर अगर स्ट्रेंथ का कार्ड आ गया है तो। एंड कम्युनिटी में आप फेमस होने वाले हैं, मुझे ऐसा ही दिख रहा है यहाँ पर। अपनी कम्युनिटी में आप फेमस हो जाएंगे, आपको आपको आगे काफ़ी पॉजिटिव चेंजेस दिख रहे हैं, अप्रिशिएशन मिलेगा। डिवाइन ने भी दरवाज़ा खोल दिया है आपके, आपको सपोर्ट करेंगे वो। डिवाइन डिवाइन ने बिल्कुल दरवाज़ा खोल दिया है अपना आशीर्वाद देने के लिए। Love is angel of love आपके साथ है, एंजल ऑफ स्ट्रेंथ आपके साथ हैं। आर्ग्यूमेंट में फंसने से बचाना खुद को, ठीक है। आर्क एंजल रेफियल आपके साथ है। देखो इस सात दिनों में एंजल्स और आर्क एंजल्स दोनों ही आपके साथ हैं। एंजल्स से ऊपर होते हैं archangels, archangel Raphael आपके साथ हैं। पॉजिटिविटी ही आएगी आपकी लाइफ में। गॉडेस ऑफ द मून आपके साथ हैं। और शायद अभी ना आ, जब भी फुल मून या न्यू मून होगा तो उस दिन भी बिग चेंज आ सकता है आपकी लाइफ में। द वर्ल्ड, आप अपनी दुनिया में बहुत आगे बढ़ने वाले हैं। ओके, मुझे नंबर सेवन बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है क्योंकि मुझे नंबर सेवन यहाँ सबसे ज़्यादा दिखा है, सबसे ज़्यादा नंबर सेवन है यहाँ पर। तो आपको आपको नंबर सेवन अगर इस दौरान दिखे इन सात दिनों में तो इट मीन्स ये डिवाइन का साइन है कि आप अच्छा कर रहे हो, आप आगे बढ़ रहे हो, आप सही डायरेक्शन फॉलो कर रहे हो। बस ये नेगेटिविटी और ओवर थिंकिंग अपनी लाइफ से निकालने की कोशिश करो। Goddess of the moon, archangel Raphael, yes, archangel Raphael, angel of love, angel of strength आपके साथ हैं इन सातों दिनों में, तो आपको हेल्थ इश्यूज भी नहीं होंगे। लव है तो ओवर थिंकिंग भी कम हो जाएगी आपकी। आपको ना इस टाइम सिर्फ और सिर्फ अपनी लाइफ पर ध्यान दे लो, अभी भूल जाओ कोई और है भी यहाँ पर। अपने ऊपर ध्यान, अपनी लाइफ पर, अपने अपने एम पर ध्यान रखो, फोकस रखो। आपकी ज़िंदगी में चेंजेस आने वाले हैं, आपके साथ आपका गुड लक स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। और ये सात दिन इतने अच्छे हैं ना कि आप इसमें जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हो आप इजीली कर सकते हो। तो पॉजिटिव एफर्मेशन इन सातों दिन आपको बोलना ही बोलना है, आपको एक दिन भी मिस नहीं करना। और एक दिन में कम से कम चार पांच बार बोलो आप, ठीक है। सपोज दैट आपका कोई इंटरव्यू है तो मैंने इंटरव्यू क्रैक कर लिया है और मेरा सिलेक्शन हो चुका है और मैं अपनी जॉब बहुत अच्छी तरीके से कर रहा हूँ या कर रही हूँ, थैंक यू यूनिवर्स, आपने मेरा सपना पूरा करा दिया, ठीक है। इस तरीके से आपको पॉजिटिव चीज़ें बोलनी है। अगर एग्ज़ाम है तो यही चीज़ आप एग्ज़ाम के लिए बोलो। कोई डील है, जैसे सपोज कोई प्रॉपर्टी की डील है या फिर कोई कार खरीदनी है, तो आपने बहुत अच्छे से सब कुछ मैनेज कर लिया है, ऐसे ही एफर्मेशंस आप बोलिए। पर सब कुछ पॉजिटिव ही कहना है क्योंकि बहुत पॉजिटिव टाइम शुरू हो, हो चुका है और अब आपको लाइफ में जो भी डिफ़िकल्टीज थी वो डिवाइन हटाएंगे आपकी लाइफ से, क्योंकि वो आपके साथ ही खड़े हुए दिख दिख रहे हैं मुझे इन सातों दिन।
तो यस, आपकी स्ट्रेंथ बढ़ेगी, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आप अच्छे से काम भी कर पाएंगे। ओके, अभी आ, देखते हैं एंजल्स और क्या बताएंगे आपको। मुझे नहीं दिख रहा कोई हेल्थ इशू या आपका मूड वगैरह ऑफ नहीं दिख रहा, बस थोड़ा सा डर दिख रहा है आपके अंदर, उसे आप ख़त्म करें। हम्म, share your gift with grace, waves of inspiration and love are coming to you. आपके पास लव आ रहा है, आपको, आपके पास इंस्पिरेशंस आ रही हैं, ठीक है। अपने गिफ्ट को ना ग्रेस के साथ शेयर करें। शाइन योर लाइट, इस टाइम आप अपनी, अपने आप को ना शाइन कर सकते हैं। Internal guidance is coming through loud and clear. आप अपने इंट्यूशन को फॉलो करना है इस टाइम बहुत ज़्यादा और पॉजिटिव रहने की कोशिश करनी है। फैमिली इश्यूज जितने भी आपकी लाइफ में आए हैं वो भी ख़त्म होने के चांसेस हैं बहुत हाई लेवल पर, ठीक है। इस टाइम जो भी वेट आप कैरी कर रहे हो अपने माइंड में, अपने चेस्ट पर, उसको बिल्कुल हटा दो, बिल्कुल हटा दो। प्यार से बोलो, प्यार से सुनो। इस टाइम ऐसे ही करना है आपको। और देख लेते हैं, या लॉर्ड कृष्णा सातों दिन आपके साथ हैं। लॉर्ड कृष्णा का साथ है गाइस आपके पास तो। ओ my God, you are, you already know the answer you seek, trust what you know. अगर आपकी इंट्यूशन आपको कुछ आंसर दे रही है ना तो वो सच है, आपको विश्वास करना होगा। और देखो लॉर्ड कृष्णा आपके साथ हैं। अब तो भाई हंड्रेड परसेंट मैं बोलूँगी आपके साथ आपका गुड लक है और आपकी लाइफ में बिल्कुल पॉजिटिव चेंजेस आएंगे। आपको विश्वास रखना होगा। देखो लॉर्ड कृष्णा खुद आए हैं आपके लिए कि भाई मत सोचो नेगेटिव, मत सोचो, ओवर थिंकिंग मत करो, जस्ट ट्रस्ट योर प्रोसेस, ठीक है। अपने, अपने प्रोसेस पे ट्रस्ट करो, अपने कृष्णा पे ट्रस्ट करो और अपने, अपने आप पर भी ट्रस्ट करो। बहुत सीख लिया, बहुत मेहनत कर ली, अब, अब आपको रिजल्ट मिलने का टाइम आ गया और जल्दी ही मिलेगा आपको। बस इस टाइम बहुत संभल के अपने शब्दों का चयन करना है, यानी कि जो भी वर्ड आप चुनेंगे वो बहुत सही होने चाहिए, अच्छे से मैनिफेस्ट आपको करना है। लॉर्ड कृष्णा आपके साथ हैं गाइस, इन सातों दिन लॉर्ड कृष्णा का आशीर्वाद आपके साथ है। और trust your spiritual guidance, Lord Krishna आपसे यही कह रहे हैं, trust your spiritual guidance, your commitment has been recognised. आपकी ना जो कमिटमेंट है, जो आपका गोल है, आपका एम है, लॉर्ड कृष्णा ने भी रिकॉग्नाइज कर लिया है। You are loved unconditionally. Lord Krishna आपसे अनकंडीशनल लव करते हैं, क्योंकि आप भी उनसे अनकंडीशनल लव करते हो, तो यस, तो डिवाइन भी आपसे प्यार करते हैं और आपका सपना भी पूरा कराएंगे। बस आपको क्या ही करना है, ओवर थिंकिंग नहीं करनी और नेगेटिव बिल्कुल भी सोचना नहीं है, ठीक है। और इन सात दिन के बाद अगर कुछ अच्छा हो जाता है आपकी लाइफ में, जो कि होगा, ठीक है, अगर आपने पूरा विश्वास ये पक्का बना लिया है कि अच्छा ही होगा, तो ठीक इसके बाद आपकी लव लाइफ भी अच्छी होनी शुरू हो जाएगी। और हो सकता है कि इसी के बाद आपकी लाइफ में, अगर आप बहुत टाइम से सिंगल हैं, तो आपकी लाइफ में पार्टनर भी आ सकते हैं। तो ये चीज़ें मैं यहाँ पर आपके लिए देख पा रही हूँ। एक बार एंजल आंसर भी ले लेते हैं। विश्वास रखो, आपने अपना जो एम है किनको सौंपा है आपने, आप जिन भी भगवान में विश्वास करते हैं उनको अपने लक्ष्य में आपने शामिल करा है ना, तो वो आपको फेल क्यों होने देंगे। हाँ, थोड़ा डिले हो सकता है ताकि आप अच्छे से सीख पाएँ, लेकिन वो आपको फेल नहीं करेंगे। तो अपना विश्वास पक्का बनाओ सबसे पहले तो। अगर आपका ही विश्वास कमज़ोर हो जाएगा तो फिर कैसे कोई आपकी हेल्प करेगा। जब अपने आपने इतनी प्रार्थना करी है, इतना काम किया है, डिवाइन को इसमें शामिल कर लिया, तो भाई सफलता मिलेगी आपको, आपके इरादे नेक हैं तो, ठीक है। शफल करना है मुझे अच्छे से, फिर देखते हैं। ओके, हेल्पफुल पीपल, हो सकता है डिवाइन आपकी लाइफ में कुछ हेल्पफुल पीपल भेज दें, भेजेंगे, don't worry. And a year from now, year from now, चलो दो कार्ड आ रहे हैं, no, year from now and compromise. थोड़ा सा ना आप देखो सक्सेस, आपका जितना भी कॉम्प्रोमाइज आपने किया है, और देखो यहाँ से आया don't stop in the near future. In the near future में आपको आपके लाइफ में बिग हैप्पी चेंजेस आ रहे हैं। जितना कॉम्प्रोमाइज़ किया अब तक, उसको उसको लेकर आपको सक्सेस मिलेगी। बिलीव करो इस बात पे। आप हो सकता है एक साल से लगे हुए हो इस प्रोसेस में, अभी भी रुको मत, बहुत जल्दी सक्सेस आ रहा है आपके पास, अभी भी रुकने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। काम करते रहना है और जल्दी सक्सेस आपको मिल जाएगी। नियर फ्यूचर में आपको हंड्रेड परसेंट सक्सेस आपके पास आ रहा है। और ये सात दिन बहुत ही बहुत ही लकी हैं आपके लिए। लॉर्ड कृष्णा का साथ है, बाकी आर्क एंजल और एंजल्स भी आपके साथ हैं, तो आपकी लाइफ में काफ़ी पॉजिटिव चेंजेस आ जाएंगे। आप अपनी भी थिंकिंग पॉजिटिव रखो बस। Okay, this is your reading guys. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।